दूसरा अध्याए और जब उसे उधेड चुके तो उस खाट को जिस पर जोले का मारा हुआ पड़ा था नीचे लटका दिया यीशू ने उनका विश्वास देखकर उस जोले के मारे हुए से कहा हे पुद्र तेरे बाप ख्षमा हुए तब कई एक शास्त्री जो वहां बैठे थे अपने अपने मन में विचार करने लगे ये मनुश्य क्यों ऐसा कहता है ये तो परमेश्वर की निंदा करता है परमेश्वर को छोड़ और कौन पाप ख्षमा कर सकता है येश्व ने तुरंत अपनी आत्मा में जान लिया कि वे अपने अपने मन में ऐसा विचार कर रहे हैं और उनसे कहा तुम अपने अपने मन में ये विचार क्यों कर रहे हो सहज क्या है क्या जोले के मारे से ये कहना कि तेरे पाप ख्षमा हुए या ये कहना कि उठ अपनी खाट उठाकर चल फिर परन्तु जिससे तुम जान लो कि मनुष्य के पुत्र को पृत्वी पर पापक्षमा करने का भी अधिकार है। उसने उस जोले के मारे हुए से कहा, मैं तुझसे कहता हूँ, उठ अपनी खाट उठाकर घर चला जा। वो उठा और तुरंत खाट उठाकर सब के सामने से निकल कर चला गया। इस पर सब चकित हुए और परमेश्वर की बढाई करके कहने लगे। वो फिर निकल कर जील के किनारे गया और सारी भीड उसके पास आई और वो उन्हें उपदेश देने लगा। जाते हुए उसने हलफई के पुत्र को चुंगी की चौकी पर बैठे देखा और उससे कहा मेरे पीछे हो ले। और वो उठकर उसके पीछे हो लिया। जब वो उसके घर में भूजन करने बैठा और बहुत से चुंगी लेने वाले और पापी यीशू और उसके चेलों के साथ भूजन करने बैठे क्योंके वे बहुत थे और उसके पीछे हो लिये थे। शास्त्रियों और फरीसियों ने ये देखकर के वो पापियों और चुंगी लेने वालों के साथ भोजन कर रहा है उसके चेलों से कहा येशु ने ये सुनकर उनसे कहा भले चंगों को वैद्य की आविशक्ता नहीं परन्तु बीमारों को है मैं धर्मियों को नहीं, परन्तु पापियों को बुलाने आया हूँ यूहन्ना के चेले और फरीसी उपवास करते थे सो उन्होंने आकर उससे कहा यूहन्ना के चेले और फरीसीों के चेले क्यों उपवास रखते हैं? परन्तु तेरे चेले उपवास नहीं रखते येशु ने उनसे कहा उसमें से कुछ खीच लेगा, अर्थात नया पुराने से और वो और भी फट जाएगा, नए दाखरस को पुरानी मश्कों में कोई नहीं रखता, नहीं तो दाखरस मश्कों को फार देगा, और दाखरस और मश्कें दोनों नश्ट हो जाएंगी, परन्तु दाख का नया रस न नए मश्कों में भरा जाता है, और ऐसा हुआ कि वो सब्त के दिन खेतों में से होकर जा रहा था, और उसके चेले चलते हुए बाले तोड़ने लगे, तब फरीसियों ने उससे कहा, ये सब्त के दिन वो काम क्यों करते हैं जो उजित नहीं, उसने उनसे कहा, क्या तुमने क के भवन में जाकर भेंट की रोटियां खाई, जिनका खाना याजकों को छोड़ और किसी को भी उचित नहीं, और अपने साथियों को भी दी, और उसने उनसे कहा, सब्त का दिन मनुष्य के लिए बनाया गया है, नकि मनुष्य सब्त के दिन के लिए, इसलिए मनुष्य का पुत्र सब्त के दिन का भी स्वामी है,